जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए नया Recruitment आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली पुलिस में नई भर्ती आपकी आ चुकी है। SSC ने ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी यहाँ पर जारी कर दिया गया। दोस्तों इससे रिलेटेड हम सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाने वाले। अगर आपका भी सपना है कि आप दिल्ली पुलिस में भर्ती हो तो इस बार SSC के थ्रू आपका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है इस लॉकडाउन के समय। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपका सपना है तो आप ये फॉर्म जरूर अप्लाई करें। इस बार की जो भर्ती प्रक्रिया उसमें क्या क्या बड़े बदलाव किए, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन एज क्राइटेरिया कितना रखा गया है, क्या पहले फिजिकल होगा, फिजिकल होगा तो फिजिकल में क्या क्या करवाया जाएगा या पहले रिटर्न होगा। दोस्तों इससे रिलेटेड संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाने वाले। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो लाइक जरूर कर दे और चैनल पे आप नए हो तो चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि आपको आगे आने वाले हर प्रकार के Recruitment की जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। साथ में दोस्तों आप जिस राज्य से बिलोंग करते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बता दें। साथ में महत्वपूर्ण जानकारी सभी दोस्तों के पास में आप जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो ऑफिशियली SSC की जो ऑफिशियली साइट है उस पर हम यहाँ पर आ चुके हैं और ऑफिशियली नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हो चुका है दिल्ली पुलिस का। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो दिल्ली पुलिस के, के अलावा एक और नोटिस यहाँ पे जारी हुआ है। सबसे पहले महत्वपूर्ण बात करते हैं तो यहाँ पर 17 जून को ये आपका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर Delhi police armed police forces में आपकी वैकेंसी आई। अब मैं आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसा कि ये नोटिफिकेशन हमारे सामने डाउनलोड हो रहा है और अब यहाँ पे तो दोस्तों आप यहाँ पर देखते हो ऑफिशियली नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपकी वैकेंसी, अब इसका ऑनलाइन फॉर्म कब से शुरू होगा दोस्तों इसको लेकर यहाँ पर भी वो भी खबर आ चुकी है। ऑनलाइन आपका सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो सत्रह छः दो हज़ार बीस से आपका शुरू हो चुका है और सोलह सात मतलब सोलह जुलाई तक आप इसका ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हो। साथ में दोस्तों इसके रिटर्न की डेट भी यहाँ पर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इनका रिटर्न होगा वो होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम और आपका एग्जाम होगा वो होगा उनतीस नौ दो हज़ार बीस से लेकर पाँच दस दो हज़ार बीस के बीच में आपका पेपर है वो होने वाला है। अब बात करते हैं दोस्तों स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पर आगे सबसे पहले वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी यहाँ पर 1500 के लगभग आपकी वैकेंसीज है। तो दोस्तों यहाँ पर सभी फोर्सों में आपकी वैकेंसी है, CISF, BSF, ITBP, SSB सभी में आपकी यहाँ पर वैकेंसी, साथ में दिल्ली पुलिस में भी यहाँ पर आपकी वैकेंसी इस बार आ चुकी है। टोटल ऑल ओवर वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपके 1500 के लगभग वैकेंसी है। अब यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की अगर दोस्तों हम बात करें तो सिलेक्शन सबसे पहले बात करें दोस्तों एज क्राइटेरिया की, एज लिमिट अगर आपकी एज 20 से 25 वर्ष है और साथ में दोस्तों अगर आप S C ST से बिलोंग करते हो तो आपको पाँच साल की छूट मिलेगी, जबकि ओबीसी को तीन साल की यहाँ पर छूट मिलने वाली, जबकि एक्स सर्विसमैन को भी तीन साल की यहाँ पर आयु में छूट है वो दी जाने वाली है। अब यहाँ पर आपका दोस्तों सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट यहाँ पे होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में क्वालिफाई होने वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पर फिजिकल टेस्ट होगा। दोस्तों फिजिकल में क्या क्या होगा, फिजिकल में मेल कैंडिडेट की जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए, आपका चेस्ट है वो 80 से पिचासी सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए। साथ में अगर आप बिलोंग करते हो हिल एरिया से तो आपकी हाइट में आपको छूट दी जाएगी, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए, 80 से पिचासी आपकी चेस्ट होनी चाहिए, जबकि एसटी कैंडिडेट के लिए आप भी हाइट में छूट मिलने वाली है। मतलब एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर अगर आपकी हाइट है तो आप यहाँ पर भर्ती होने का मौका आपको मिल जाएगा और एसटी कैंडिडेट हो स्वतंत्र से बीएससी यहाँ पर चेस्ट होना चाहिए, जबकि फीमेल कैंडिडेट है उनकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि हिल एरिया की जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी हाइट 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि आल फीमेल कैंडिडेट है उनकी एक सौ चौपन हाइट है वो होनी चाहिए। दोस्तों फिजिकल की बात करें तो फिजिकल के लिए यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर आपके 100 मीटर की रेस होगी एक तो, जिसमें आपको 16 सेकंड दी जाएगी। साथ में आपके 1600 मीटर की रनिंग होगी, 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जिसमें आपको 6.5 मिनट का समय दिया जाएगा। लॉन्ग जंप आपके 3.35 मीटर का है, जिसमें आपको तीन चांस दिए जाएंगे। हाई जंप आपका 1.2 मीटर का है, जिसमें आपके तीन चांस दिए जाएंगे। शॉर्ट पुट है आपका, जिसमें आपको 4.5 मीटर है, उसमें आपको तीन चांस यहाँ पे दिए जाएंगे। जबकि फीमेल की बात करें तो फीमेल को 100 मीटर की रेस में 18 सेकंड दी जाएगी, जबकि यहाँ पर ए 800 मीटर की रेस है उसमें उनको चार मिनट दी जाएगी। जबकि फीमेल को लॉन्ग जंप है वो 2.7 मीटर है, जिसमें उनको तीन चांस दिया जाएगा। हाई जंप में 0.9 मीटर क्या है, जिसमें तीन चांस उनको दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों अलग अलग वैकेंसी के बारे में कि वैकेंसी है वो कौन कौन सी फोर्सों में इस बार आपकी वैकेंसी आई है। तो दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी की बात करें तो सबसे पहले सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस में आपकी वैकेंसी है मेल कैंडिडेट की। यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर दोस्तों जनरल कैटेगरी की टोटल इकतालीस वैकेंसी है, एक्स सर्विसमैन की दस वैकेंसी है, ओबीसी की दस है, एससी की तेरह है, एसटी की सत्रह और टोटल कुल मिलाकर दिल्ली पुलिस में यहाँ पर इक्यानवे वैकेंसी आई है। अब दिल्ली पुलिस में फीमेल की बात करें तो फीमेल की 78 वैकेंसी है टोटल, जबकि sub inspector central armed police force की बात करें तो सीआरपीएफ में भी यहाँ पर कुल मिलाकर एक हज़ार बहत्तर वैकेंसी सीआरपीएफ में आई है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेटों की ये वैकेंसी आई है। जबकि BSF की बात करें दोस्तों, BSF में दो सौ सत्तर, दो सौ चवालीस वैकेंसी आई है आपके। उसके अलावा आईटीबीपी की बात करें तो आईटीबीपी में आपके तैंतालीस वैकेंसी है। CISF में आपके जो टोटल वैकेंसी है वो मेल और फीमेल कैंडिडेट की बीस वैकेंसी है, जबकि एसएसबी में आपके सोलह वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों मेल और फीमेल कैंडिडेट की एक हज़ार तीन सौ पचानवे वैकेंसी है, जबकि एक सौ उनचालीस वैकेंसी है वो एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व रखी गई है। अब बता देते हैं दोस्तों कौन कौन से अभ्यर्थी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए योग्यता एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी आपके ग्रेजुएट। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ग्रेजुएट हो तो आप इस भर्ती के लिए योग्य माने जाओगे, आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन दोस्तों इसके शुरू हो चुके हैं, SSC की ऑफिशियली साइट पे जाके आप इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक जरूर कर दो। चैनल पे आप नए हो तो चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आपको आगे आने वाले हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।